नमस्कार, मैं हूँ सृष्टि पांडे और आप देख रहे हैं Swarmayi Times. दिन भर की बड़ी और अहम खबरों को जानेंगे विस्तार से, पर उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। बढ़ती महँगाई को लेकर छह साल की मासूम का छलका दर्द, लिखा पीएम मोदी को पत्र। वंशिका पांडे बनी छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला लेफ्टिनेंट। संजय राउत की गिरफ्तारी के बाद बीजेपी पर भड़के उद्धव ठाकरे। उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में छिबरामऊ नगर के मोहल्ला भितरिया निवासी विशाल दुबे एडवोकेट की छह साल की पुत्री कृति दुबे ने साधारण डाक से पत्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखकर महँगाई का रोना रोया है। कृति ने पीएम मोदी को पत्र में लिखा, प्रधानमंत्री जी, मेरा नाम कृति दुबे है, मैं कक्षा एक में पढ़ती हूँ। मोदी जी, आपने बहुत महँगाई कर दी है, यहाँ तक पेंसिल रबड़ तक महँगी कर दी है और मैगी के भी दाम बढ़ा दिए हैं। अब मेरी माँ पेंसिल मांगने पर मारती है, मैं क्या करूँ, बच्चे मेरी पेंसिल स्कूल में चोरी कर लेते हैं। बता दें कि बच्ची के पिता विशाल दुबे ने पत्र के बारे में बताया, क्या मेरी बेटी की मन की बात है। वह हाल ही में उस समय नाराज हो गई जब उसकी मां ने उसे स्कूल में पेंसिल खो जाने पर डांटा था। वहीं छिबरामऊ के एसडीएम अशोक कुमार ने कहा कि उन्हें इस छोटी बच्ची के पत्र के बारे में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से पता चला। उन्होंने कहा कि मैं ऐसे किसी भी तरह से बच्ची की मदद करने के लिए तैयार हूँ और यह सुनिश्चित करने की पूरी कोशिश करूँगा कि उसका पत्र संबंधित अधिकारियों तक पहुँचे। राजनांदगांव शहर के जूनी हटरी में रहने वाली वंशिका पांडे ने जिले सहित प्रदेश का नाम रोशन किया है। वंशिका को भारतीय थल सेना में लेफ्टिनेंट का पद मिला है। वहीं छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला लेफ्टिनेंट बनने का गौरव वंशिका पांडे ने हासिल किया। वंशिका शुरू से ही मेधावी छात्रा रही हैं। उन्होंने एसएसबी एग्जाम को क्लियर करने के बाद सेना में 11 महीने टॉप ट्रेनिंग किया, जिसके बाद अब लेफ्टिनेंट बन गई। वहीं पास आउट परेड के बाद शहर पहुँची वंशिका पांडे का परिवार सहित आम लोगों ने स्वागत किया, साथ ही मिठाई खिलाकर उन्हें बधाई। छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला लेफ्टिनेंट बनने का गौरव प्राप्त करने वाली वंशिका पांडे को बधाई देने लोगों का तांता लगा हुआ है। वहीं बड़ी संख्या में लोग उन्हें बधाई देने पहुँच रहे हैं। वहीं वंशिका पांडे ने कहा कि कड़ी मेहनत और लगन से पढ़ाई करने के बाद उन्हें सेना में यह उपलब्धि हासिल हुई है और उनके परिवार के सपोर्ट के कारण वह इस मुकाम पर पहुँच पाई। वहीं उनके पिता अजय पांडे का कहना है कि उनके लिए यह गर्व का विषय है कि उनकी बेटी लेफ्टिनेंट बन गई है। कड़ी मेहनत से उनकी बेटी ने यह मुकाम हासिल किया है।
काफ़ी सारी एंट्रीज़ हैं, मोस्टली बहुत लोगों को शायद पता नहीं होगा। अगर आप इंजीनियर हैं तो डायरेक्ट एंट्री है इंजीनियर्स के लिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। एनसीसी कैडेट्स डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। और ये सीडीएस एंट्री के थ्रू आप जा सकते हैं। तो एंट्रीज़ काफ़ी सारी हैं, अप्लाई कर सकते हैं। एसएसबी को अप्रोच करने का तरीका काफ़ी कैंडिडेट्स को मैंने देखा है कि वो बहुत ज़्यादा टेंशन लेके इस चीज़ को अप्रोच करते हैं। उनको लगता है कि बस हम देशभक्ति दिखाएँगे और हो जाएगा, ये नहीं है। अगर आप एक ऑफिसर के तौर पे जा रहे हो तो आपको बैलेंस्ड माइंड होना चाहिए वहाँ पे हर सिचुएशन के लिए। तो वो वही पाँचों चीज़ें वो टेस्ट करते हैं और उसके अगर आप बैलेंस माइंड के साथ जाएँगे तो आप ज़रूर उस चीज़ को सफल कर पाएँगे।
फैमिली सपोर्ट कैसे रही आपकी?
फैमिली सपोर्ट तो मैं आपको बता नहीं सकती कि इस ट्रेनिंग में कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। कई बार इस ट्रेनिंग में बीच में ऐसा हुआ कि मुझे लगा कि नहीं होगा मुझसे, बहुत टफ हो रहा है, नहीं कर नहीं कर पाऊँगी, लेकिन हर उस मोड़ पे मेरे पापा, मम्मी, मेरी फैमिली खड़े रहे, आगे बढ़ाते रहे और एक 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 दिन करके गुजरता चला गया।
पात्रा चौल के पुनर्विकास में कथित अनियमितताओं से जुड़े एक मामले में गिरफ्तार किए गए संजय राउत की गिरफ्तारी के बाद शिवसेना नेता उद्धव ठाकरे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी पर जमकर हमला बोला। इस दौरान उन्होंने कहा कि जब हमारा वक्त आएगा तो देखिएगा क्या होता है। उन्होंने कहा कि आज की राजनीति घटिया और घिनौनी हो गई है। राजनीति में बुद्धि बल का नहीं बल्कि बल का प्रयोग किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि संजय मेरे पुराने दोस्त हैं, ऐसे में मैं उनके परिवार से मिला, उन्हें जिस तरह से गिरफ्तार किया गया है वो गलत है। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि संजय राउत का अपराध क्या है? उद्धव मरते दम तक सरेंडर नहीं करने वाले हैं। उद्धव ठाकरे ने कहा कि जेपी नड्डा साहब ने कल जो भाषण दिया था उसमें क्या प्रजातंत्र दिखाई दे रहा है? वे कह रहे हैं कि सिर्फ उनकी बीजेपी रहेगी, बाकी पार्टियों का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। इसमें विवेक की बात कहीं नहीं है, सिर्फ बल का प्रयोग हो रहा है। जनता सब देख रही है। उद्धव ठाकरे ने कहा कि आज आपका वक्त है, लेकिन जब आपका वक्त नहीं रह जाएगा तब सोचिए आपके पास क्या रह जाएगा। इसलिए नफरत की राजनीति मत कीजिए, लोकतंत्र को खत्म मत कीजिए। आज आप खुद को अपराजय समझ रहे हैं, लेकिन वक्त कभी भी बदल सकता है। जब दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था तब ऐसा लग रहा था कि हिटलर के साथ सब कुछ आ जाएगा, लेकिन उसका अंत क्या हुआ ये सबको मालूम है।
देश प्रदेश की सभी बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और लेटेस्ट खबरों के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।